एक हैल से on campus वालों को भी करना चाहिए to be on the safe side क्योंकि competition बढ़ता जा रहा है तो कुछ ना कुछ extra चीज़े चाहिए to stand out amongst others आना off campus वालों को तो चाहिए but definitely within the given time हमें थोड़ा on campus में भी stand out करने के लिए चीज़े कर लेनी चाहिए आप प्ले स्टोर पे आ गई है तुम्हारा पर डेटा स्टनल गौर्तम सच्छे है तो तुमने एक job ready programmer बन रहा हूं मैं बता रहा हूं you have everything to become a programmer हाई मैसल पारिक है तो यार आज की सेशन में पूरा complete road में बताने वाला हूं तो बिकम a job ready programmer और एक्दम मिलिकुल scratch से होगा कि तुम्हें प्रोग्रामिंग नहीं आती और उसके बाद तुम्हें क्या क्या चीज़े करनी है so that you become a job ready programmer उसके बाद जो तुम job चाते है उसके लिए eligible अच्छे से हो जाओगे सारी स्किल्स कवर्ड हो जाईगी और for on-campus people जिनकी companies on-campus आती है for off-campus people को क्या करना चाहिए मैं सब कुछ बताने वाला हूं so end तक रहना and you will get to know all of these things और अगर पसंद आए वीडियो तो like and share कर देना अपने friends के साथ and definitely subscribe हम चाले तो चलो start करते हैं बिल्कुल scratch से start करते हैं सबसे पहले अगर हमें programming नहीं आती तो सबसे पहले basics of programming सीखना है मतलब सबसे पहले functions loops किसी भी एक language सबसे पह आता बिल्कुल डर लग रहा है syntax से java में कर लो अगर clear future machine learning करने है तो python में कर लो किसी भी एक language को पकड़ लो और उसमें basic अच्छे से कर लो जिसमें तुम data section algorithms भी उसी में सीखोगे तो सबसे पहले एक language चुनके उसमें functions, loops, pattern के questions, oops concepts यह बहुत अच्छे से कर लो और इसमें एक दो महिने लगेंगे, किसी को एक महिने लगें, किसी को दो महिने लगें, कोई बात नहीं, यही तुमारा base बनाएगा और यही तुमारी आगे की चीज़े अच्छे से करेगा, तो सबसे बहले basic programming हमने अच्छे से कर लिया, यह सब हमने basic problem solving कर ली, अब आएगा main part जो अच्छे से करने पड़ेंगे, अच्छे से हमें problem solving बनानी पड़ेंगी, अच्छे से हमें problem solving बनानी पड़ेंगी, तो overall हमें 250-300 questions solve करने पड़ेंगे, the target is, the goal should be कि हमें problem solve करनी आ गई है, हम given a question हम सोच पाते हैं कि यह इसमें कौन सा data section algorithm करके, यह optimized way में solve हो जाएगा, तो ब दिमांग लगागे करें है, quality of problem से करें है, तो definitely हम बहुत अच्छे हो जाएंगे data structure and algorithms, और एक चीज मेक शूर करेंगे, इस ताइम कुछ और नहीं करें, केवल और केवल data structure and algorithms करेंगे, because mostly interviews में data structure and algorithms ही पूछा जाता है, तो यह हम पूरा end to end अच्छे से करेंगे, कुछ और लगाएंगे, तो हमने overall शुरू के 6-7 मेने कुछ नहीं किया, केवल data structure and algorithm सी अच्छे से किया, यह ना, बट यह कर लिया कि brute force से best solution तक हम अच्छे से सोच पाते हैं, ठीक है, that should be your first goal, अगर on campus interviews होते हैं, तो mostly focus DS and algorithms पर ही होता है, तो अगर इतना भी कर लोगे, तो शायद on campus people, off campus people के लिए बिल्कुल नहीं, off campus people को और चीज़े करनी पड़ेंगी, but on campus के लिए data structures and algorithms अगर 5-6 मेने लगके कर लेते हो, तो भी अच्छी नौक्री निकाल से हो, now comes the next path, जो मेरे खाल से on campus वालों को भी करना चाहिए, to be on the safe side, क्योंकि competition बढ़ता जा रहा है, तो कुछ ना कुछ एक्स्टा चीज़े चाहिए, to stand out amongst others, यह ना off campus वालों को तो चाहिए, but definitely within the given time हमें, थोड़ा on campus में भी stand out करने के लिए चीज़े कर लेनी चाहिए, तो next चीज़ क्या करें, after data structure algorithms हम क्या करें, देखो चार जगे है, competitive programming है, web development है, app development है, machine learning है, एक चीज़ को चुनो और उसमें एकदम four देना है, मैं उसको चुनूँगा और एकदम बहुत अच्छे से कर लो, है ना किसी भी एक को चुन सकते हैं और उसमें बहुत अच्छे से क तो अगले 6 महने अगर हम web development करने वाले हैं, data scan algorithm so कर लिया, अगले 6 महने अगर हम web development करने वाले है, तो शुरू के 3 महने कहां जाएंगे, हमें web development सीखने में, web development सीखने का मतलब क्या है शुरू तो, शुरू में TML, CSS अगरा सीखोगे, तुम कोई website बनाऊगे, अब वो framework में कर में चोटे-चोटे projects बनाना शुरू करोगे और तीन महने अच्छे से सीखोगे कि front end क्या होता है back end क्या होता है front end के frameworks जो है angular यार react कैसे चलते हैं और back end के कुछ framework कैसे चलते हैं और मैं back end से कैसे data रेट्रीव करके front end पर दिखा पाता हूं यह मैं तीन-चार महिने में अच्छे से सीख लोगा as a web developer once this is done यह तुम्हारा काम नहीं हुआ है अब हमें क्या करना है असली काम तो हमें website like करना है तो हमें एक project पकड़ना है उसको पूरा back end और front end के corresponding हमें अच्छे से काम करना है आइडिया की बात है आइडिया के लिए एक हमने वीडियो बना रखी अंकुछ ब्याने पूजा के मैं link में डलवा दूँगा वहाँ से different ideas पर work कर सकते हो खुद के idea पर work कर सकते हो उसको अच्छे से पूरा एक project को 3-4 महिने देखके बहुत solid project बनाओ और उसको live करो website को deploy करो that will stand you out कि मेरे पास एक link है जो ये website live है यह ना तो एक project अगर हमने अच्छे से कर लिया और हमने DS & Algo तो पहले अच्छे से कर आवाई था तो हमारा एक base set हो जाएगा हमें यह अच्छे से आप है now you are a job ready programmer क्योंकि तुमने website live कर दी तुम्हें like you are ready for a job कि तुम्हें job में बुला जाएगा और तुम्हें website बन गए जाएगी तुम अच्छे से काम कर पाऊगे और DS & Algo तो तुम्हारा अच्छे है यह web development की बात हो गई या फिर चुम्हें सकते हो तुम app development में क्या है android development है iOS development है react native आज की date में आ गया जो iOS Android दोनों बना देता है या फिर flutter है यह सब डिफरेंट चीज़े है अगर मैंने app चुना तो मैं 6 मेनी में मेरा goal होना चाहिए कि मेरी play store पर app होगी अगे उसमें क्या होगा शूरू के तीन मैंने हमें app बनाना सीखना होगा कि डिफरेंट चीज़े कैसे चलती है कि उसमें front end में कैसे चलता है API call कैसे करते हैं कैसे हम दिखाते हैं data डिफरेंट चीज़े fragments होगेरा क्या होता है आप में पूरा अच्छे से सीखेंगे जो भी एक चीज़ है रियाक्नेट में भी कर सकते हो फ्लटर में भी कर सकते हो किसी भी चीज़ में बट आप की तीन-चार मेने कैसे अच्छे से काम करते हैं छोटी-छोटी प्रोजेट्स बना के हम सीखेंगे उसके बाद हमें एक आप आइडिया पर वर्क करना है अगें आप के आइडिया अगर नहीं आ रहे तो अंकुछ भी एक वीडियो है वह मैं लिंक पर डलवा दूँगा वहासे आइडिया मिल चकते हैं खुद के आइडिया पर अगले तीन-चार मेने हम पूरा अप बनाने पर फोकस करेंगे जब तक वो प्ले स्टोर पर नहीं जाएगे रुकेंगे नहीं तीन-चार महिने काम करेंगे और उसको प्ले स्टोर पर डालेंगे नाव तुमारे इस रिज्यूमे पर क्या क्या है डेटा स्क्रान को अच्छे हो और तुम आप डेवल या फिर इसके बाद तुम क्या कर सकते हो competitive programming में बहुत अच्छे हो सकते हो मैं थोड़े hard data structure सीखूंगा बहुत अच्छा बनुगा problem solving में तो अगले 6 महिनी का मेरा target होना चाहिए कि मैं candidate master on code forces होंगा या मैं six star on code shift होंगा कुछ ऐसा होगा कि मेरा resume में stand out होगा और उसके लिए क्या होगा अगे शुरू के तीन महिने तुम्हें hard data structure गवरतम सीखने पड़ेंगे साथ साथ तुम contest में participate करोगे बट उतने अच्छे नहीं होगे बट शुरू के तीन महिने concept सीख सीख के contest में participate करके एक base set होगा और फिर उसके बाद next three months तुम ब लोग नहीं होते है तो तुम्हारे पास एक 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 सब्सक्राइब आ गया रिजुमें पर कि हाँ यू आप प्रूफ कि यू आ ग्रेट इन प्रॉलम स्वालविंग तो यह वाला बात भी चुन सकते हो एक और पात है that is machine learning काफी interesting है काफी hot topic है अगर machine learning चुनते हो तो अगेन एक six months का plan होना चीए तीन महीने सीखने का और तीन महीने project पर काम करने का शुरू के तीन महीने क्या सीखेंगे हैं बहुत सरे algorithm सीखेंगे mathematics concept सीखेंगे जो machine learning में लगते हैं उसको बहुत अच्छे से छोटे-छोटे project में apply करेंगे जब वो सीख लेंगे फिर next three months में end to end एक hot solid project बनाएंगे जो basically थोड़ा useful हो उसको github पे डालेंगे code को with a demo डालेंगे कि जो भी हमने बनाया हमारा algorithm इतना सही work करता है कुछ भी हो सकता है एक अच्छा सा project बनाया और उसको हमने live कर दिया github पे now this makes you a job ready programmer क्योंकि तुम data structures में भी अच्छे हो और machine learning में भी अच्छे हो गए हो so again you have the skill कि तुमें job ready programmer के corresponding ready हो ठीक है तो overall अगर मैं बात करूँ शुरू के 6 महीने data skills में अगले 6 महीने किसी एक skill में app development, web development, computer programming या machine learning में किसी भी एक चीज़ को चुनो और उसमें forward दो forward रहने का मतलब क्या है web development में forward रहने का मतलब है कि मैंने website launch करिया और वह मेरी live है कुछ users उसको use कर रहे है या मैंने app development चुना तो मेरी app मेरी live रहे play store पे कुछ users उसको use कर रहे है machine learning चुनी तो मैंने github पे डाला github पे कुछ rating आ रही है और demo है वहाँ पर वह use हो रहा है या फिर comedy programming चुना तो मैं candidate master report forces पे that will help me stand out है ना इन चारों में से कोई एक चीज़ चुनोंगे you will be become a job ready programmer एक चीज़ effectively तीन चीज़े और extra करनी है वो बस maximum 15 से 30 दिन का काम है तुम्हें OS DBMS और system design और थोड़ा सा computer networks ये चारों के basic fundamentals clear होनी चीज़ है अगर मैं operating systems की बात करूं तो deadlock क्या होता है SMA force क्या होता है इनकी conceptual knowledge होनी चीज़ है ऐसा नो तुम्हें पता ही नहीं है तो Galvin नाम की बुकाती है वहां से पढ़ सकते हो हमारे गाइगेट पास है मैं link को डलवा दूंगा वहां से पढ़ सकते हो तुम्हें operating system interviews के लिए क्या क्या आना चाहिए वो तुम्हें अच्छे से आ जाएगा या फिर DBMS DBMS अगर तुम web development सीख लोगें तो बहुत सारे कुछ आ जाएगा अगर नहीं करा तो थोड़ा से SQL query मार रहा है यह सब थोड़ा सा basic आना चाहिए इंस्टाग्राम कैसे चलता है उसके low level design का मतलब क्या है high level design का मतलब क्या है थोड़ा सा पढ़ लो so that base ready हो जाए और computer networks के भी थोड़े बहुत basics पढ़ लो की TCP IP का मतलब क्या है या मैं URL टाइप करता हूँ Google.com तो पीछे क्या होता है बहुत ही common interview question है ऐसी ऐसी चीज़े conceptual knowledge कर लो यह 15 से 30 दिन का काम है now you have all of these skills जो भी हमें चाहिए to become a job ready programmer हमारे पास data screen और तुम सच्छा है हमारे पास या तो हम web developer है या हम app developer है या हम machine learning में अच्छे है या हम computer programmer है एक अच्छी चीज़ है और यह हमें basic programming fundamentals OS DBMS system design computer network के basic साथे हैं मैं बता रहा हूँ you have everything to become a programmer तुम्हें कोई नहीं रोग सकता job मे लगे बट करते रहो अगर यह सारी skills है तो job अच्छी लगेगी और फोड होगे तुम जिल्दगी तो यह सब अच्छे चे कर ले ना इसमें मैंने एक चीज़ मिस्स कर दी है जब web development या machine learning या app development या computer programming कर रहे हो अच्छे से कर लिया तो I take a guarantee you will become a job ready programmer तुम्हारी बहुत अच्छी जॉब लगेगी और यू विल एक्सली नियुर्ट इस अगर कुछ भी मैंने मिस्स कर आ है तो मुझे comment box में बताओ है ना पसंद आई ये वीडियो तो like and share करो अपने friends के साथ और subscribe पका से करो चानल पे हम कि बहुत सारी helping videos डालते रहते हैं तुम्हारी बहुत सारी help करते रहते हैं ओके चानल थैंक्यू